नमस्कार इन खबर देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ आसीश राजेंद्र कुमार साथ जनबरी को निर्विया के चारों दोसियों को पटेला हाउस कोट ने जो सजाय मौत का प्रस्थाप था उसका दिन टेह कर दिया था 22 जनबरी सुबा साथ बजए इन चारों दोसियों को फांसी होनी है लेकिन इस बीच जो 14 दिन का समय था तो ऐसा अनुमान लगा जा रहा था कि इन आरोपियों में से कोई न कोई क्यूरिटर प्रटीशन के लिए जाएगा अब ऐसे में इस बीच क्यूरिटर प्रटीशन डाल चुके हैं लेकिन वो दोनों ही दोनों खारिज हुई है अलाकि राश्पती के लिए भी एक पत्र लिखा और गौहार लगाई थी या बिने सर्मा के वकील ने कि इनको मर्सी प्रटीशन दे दी जाए और इनका जो वामला है उसमें इनको छमा याचना दया करके छोड़ दि ही हो लेकिन यह महज एक अपचारिकता के तहर देखा जा सकता है क्योंकि यह पहले से तहर था जब पटेल हाउस कोट ने एलान किया था कि बाइस जनबरी स्वा साथ बजे एनस फासी के फंदे पर लटकाया जाएगा तो सब लोग कह रहे थे और यह है गड़ित की 14 दिन का जो समय है उसके अंदर इनके जो प्रॉपर्टी से सम्मद्दकार है या फिर जो कह लिए यह क्यों का एक प्रॉसेज है वो यह लोग दाकिल कर सकते थे कोट में आज उसी कड़ी में बिनसर्मा ने याचका डाली है लेकिन क्या निसकर्स निकलता है इसका यह तो आने वाला विश्यो को चिनित किया जाता है जिसमें उन्हें लगता है कि इस पर एक बार फिर से ध्यान देने की जरूवत है जैसा कि आप सब जानते हैं कि 31 एकल दोया 13 को निर्विया की केस में चारो आरुप्यों को कोट में दोसी साबित हुए थे सबके सब और इसके बाद सुप्र का यह प्रोसेस बिन्हें सर्मा ने तायर कराया है कोट में और उनके वकील ने पैरवी की है तो इससे क्या हल निकलेगा क्या फांसी की सजा टलेगी यह भी इस पर डेट वारंट जो जारी हुआ था साथ जम्री को उसको लेकर भी एक आचका डाली है और कहा है यह जो डेट की पर डाली है कोट में क्योंकि यह पहले ही माना गया था जैसे ही डेट वारंट पटेल हाउस कोट ने जारी किया गया था तब कि यह लोग के लिए जाएंगे जो कि इनका एक अधिकार है अगर देखा जाए जूडिसियल नियम अवली के तह तो कर इस मालूश डूला जो आपको दूँगा देखते रहे हैं इनकाबर करने बार इनकाबर चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें